Hey guys, welcome to psych awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो एक और वैकेंसी आपकी आ गई है, तकरीबन 8 स्टेट से दोबारा वैकेंसीज आई है आपकी काउंसलर की। तो अभी जितने भी स्टेट है इंडिया में, सारे स्टेट को मैं कवर करूंगा जिसमें काउंसलर की पोस्ट आएंगी। सभी में आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम आपके इसमें होता नहीं है, तो लास्ट तक वीडियो देख लेना। ये वाला नोटिफिकेशन जो हम दिखाऊंगा अभी मैं आपको, ये काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है, सारी बातें इस नोटिफिकेशन में क्लियर है। और ये वैकेंसी आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल होती है, मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको, ठीक है। अभी जो वैकेंसी आई है वो किस रीजन से आई है, कहाँ से आई है, बात कर लेते हैं पहले। तो वैकेंसी जो आई है नवोदय विद्यालय समिति रीजनल ऑफिस हैदराबाद से आई है। 24 और 25 एक साल का एकेडमिक ईयर के लिए पोस्ट रहेगी। सैलरी आपको 45,000 तक मिलती है इन हैंड, साथ में रेसिडेंट आपको और फूड वगैरह सब फ्री मिलता है। तो काफ़ी अच्छी पोजीशन हो जाती है बेसिकली आपकी, ठीक है। अब देखो इसमें लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने की वो 31 मई है और ऑनलाइन फॉर्म भरना जो स्टार्ट होगा वो 20 मई से, यानी कल से 20 मई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट 31 मई आपकी फॉर्म भरने की रहेगी। और बाकी ये बात सभी मैं आपको बता दूंगा तो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। देखो RO office ये हो गया, और photo state, photo copy, not online, send email, ठीक है। अभी देखो मेन चीज, engagement for counsellors in Jawahar Navodaya Vidyalaya in contract basis in the academic session of 2024 and 25। जो आपकी मैंडेटरी क्वालिफिकेशन जो आपका होनी चाहिए वो क्या है, आपने MA या फिर MSc करी है साइकोलॉजी में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपके पास 1 ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए गाइडेंस एंड काउंसलिंग का, तो आप अप्लाई कर सकते हो। साथ में masters MA MSc psychology plus diploma in guidance counselling और with 1 year minimum, at least 1 year minimum experience होना चाहिए आपके पास गाइडेंस एंड काउंसलिंग का। किसी भी आपने स्कूल में पढ़ाया हो, गवर्नमेंट प्राइवेट में आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। या फिर किसी भी NGOs वगैरह में आप काउंसलर रहे हो तो भी आप अप्लाई बेसिकली इसमें कर सकते हो। यहाँ पे देखो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट और सेंटर और state and UT government autonomous bodies, central state and public sector undertaking. तो कोई सा भी स्कूल हो, चाहे वो गवर्नमेंट का हो, सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, स्टेट गवर्नमेंट का हो, या फिर प्राइवेट हो, या फिर पब्लिक सेक्टर या फिर ऑर्गेनाइजेशन का हो, कहीं भी अपने काउंसलर काम करा तो आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 1 ईयर एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। तो MMSc in psychology, 1 year diploma in guidance and counselling plus 1 year minimum experience. अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखो फॉर नॉन JNV experience, अगर आपके पास JNV का एक्सपीरियंस नहीं है तो candidate must submit certificate of satisfactory performance and good conduct from previous employer. अभी मैं आपको एक फॉर्म दिखाऊंगा, वो आपको अपने जहां पर आपने काम करा है 1 ईयर, वहां से उसका एक्सपीरियंस लेटर लेना पड़ेगा उस फॉर्मेट में, अगर आप JNV candidate नहीं रहे हो तो पहले, ठीक है। तो मिनिमम आपकी एज 28 मिनिमम, 50 मैक्सिमम, और जो आपकी एज काउंट होगी लिखा है 1 जून 2024 आपकी एज काउंट होगी। और अगर आपके पास डिजायरेबल सर्टिफिकेट है, कौन कौन से CBT में आपने CBT में आपने अगर सर्टिफिकेट करा है, ADHD में, बिहेवियर इश्यूज में, बिल्डिंग एंड इमोशनल इंटेलिजेंस में, एडोलेसेंस एजुकेशन में, तो आपको उसको मार्क्स मिलेंगे, बट not mandatory. और बात करूँ सैलरी की तो मंथली 45,000 ही मान लो, 100 रुपये कम है तो 44,900 रुपये सैलरी मिलेगी आपको मंथली, ठीक है। तो अप्लाई करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका फॉर्म जो है अप्लाई हो जाएगा। लेकिन अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, आपका फॉर्म कब स्टार्ट होगा 20 मई को, आज है 19 मई। और NVS Hyderabad में कौन कौन सी चीज़ें आती है अभी वो भी दिखाऊंगा, कौन कौन से रीजन आते हैं देख लो। अभी देखो अभी हमने इससे पहले शिलोंग के कवर कर ली पोस्ट, अभी हम करने वाले हैं NVS Hyderabad की पोस्ट कवर कर रहे हैं हम, जिसमें हम आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अंडमान निकोबार, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप एंड पुडुचेरी, ये सभी हम इसमें कवर, इसमें इसके अंदर सारी यहाँ पर भी पोस्ट होंगी बेसिकली। और एक चीज़ और है इसमें, यहाँ देखो इंटरव्यू में क्या पूछेंगे क्या नहीं पूछेंगे, सब कुछ इस PDF में आपको दिया हुआ है। अगर मैं बात करूँ 70 मार्क्स का आपका इसेंशियल वेटेज रहेगा, यानी कि आपका देखो अगर आपने MMSc करा साइकोलॉजी में 10 मार्क्स उसके मिलेंगे, आपने डिप्लोमा करा गाइडेंस काउंसलिंग में 10 मार्क्स उसके मिलेंगे, तो 30 मार्क्स तो आपके, 20 मार्क्स आपके ये हो गए, ठीक है। अगर आपने BA BSc करी साइकोलॉजी में 10 मार्क्स उसके मिलेंगे, आपने MA MPhil करी है साइकोलॉजी में 10 मार्क्स उसके मिलेंगे, और आपका देखो 6 मार्क्स मिलेंगे ईच the following courses. तो ये जो आपके यहाँ पर कोर्सेज है इसके भी आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। और साथ में आपका 18 मार्क्स आपके होंगे एक्सपीरियंस के, हर एक साल के एक्सपीरियंस आपको 2 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने जवाहर नवोदय विद्यालय में पढ़ा है तो आपको 4 मार्क्स मिलेंगे एक एक्सपीरियंस के। अगर आप नॉन JNV school में पढ़ा है तो आपको 2 मार्क्स मिलेंगे आपको, ठीक है भाई। 70 मार्क्स का आपका मार्किंग क्राइटेरिया हो गया, बाकी 30 मार्क्स का आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, और जिस रीजन में आप अप्लाई कर रहे हो वहाँ की आपको लैंग्वेज आनी चाहिए। Fluency in regional language of the state applying for the understanding the culture, values and the regional by verified essential qualification, ठीक है। और साथ में आपको हिंदी इंग्लिश आनी चाहिए, और कोई TAD आपको इंटरव्यू के लिए नहीं मिलेगा, सब लिखा हुआ है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर ये देखो ये सर्टिफिकेट है, to be issued the letter of school या फिर इंस्टीट्यूट, जहाँ पर भी आप काउंसलर रहे हो तो आप वहाँ से बनाओगे, ठीक है। ये जो JNV का एक्सपीरियंस जिनके पास नहीं है ये उनके लिए है, वो इस लेटर में अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनाएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ form में है। बाकी ये JNV वालों के लिए है। अभी और चीज़ दिखाया था आपको मैं इसमें, और क्या चीज़ देखो यहाँ पर, duties and responsibilities for counsellors in Jawahar Navodaya Vidyalaya, ठीक है। तो देखो भाई आपको काउंसलिंग से जुड़ा हुआ काम करना है, आपको प्रिपरेशन करना है काउंसलिंग रिपोर्ट्स, आपको काउंसलिंग करनी to provide group counselling the children facing developmental and interpersonal issues like group counselling, ठीक है। और आपको ग्रुप काउंसलिंग सेशन लेना है यहाँ पर, आपको अरेंज करने हैं काउंसलिंग सेशन, इंटरेक्शन सेशन, ये हो गया आपका काम इसमें। इस सब आप पढ़ के जाओगे इंटरव्यू के टाइम, ठीक है। आपको ये तभी आपका इंटरव्यू में सब यही पूछेंगे ऐसा जो सवाल लिखे हुए। कॉन्ट्रीब्यूशन टू रेजिडेंशियल सिस्टम, जो रेजिडेंशियल सिस्टम वहाँ पर आप कॉन्ट्रीब्यूशन करोगे, हॉस्टल्स वगैरह में जाके आप चेकिंग करोगे, वहाँ पर जो इंप्रूवमेंट प्लान है वो आप, ठीक है, उस पर काम करोगे, हाउस फादर हाउस मदर के साथ आप काम करोगे बेसिकली। आप ये नहीं सारा काम, बेसिकली आपको काउंसलिंग का काम करना है उनके साथ भी, ठीक है, हॉस्टल में भी। स्पेसिफिक एक्टिविटी the counsellor JNV, और आपको देखो welcome to new entrance getting the now activities, और आपको मिडल स्कूल्स में आपको क्लास टॉक ऑन करना है, मतलब क्या आपको न्यूट्रिशन पर काम करना है, आपको स्टडी हैबिट्स पर, आपको पर्सनल हैबिट पर, आपको सोशल हैबिट पर, करियर नॉलेज पर लेक्चर देना है, आपको स्मॉल ग्रुप काम करना है, work in school level, career fair वगैरह में, ठीक है, और लाइब्रेरी गाइडेंस में आपको काम करना है, और क्लास टॉक करनी है आपको सेकेंडरी स्कूल जाके वो न्यूट्रिशन वगैरह पर, ठीक है, और स्पैम ग्रुप करना है आपको, like low achieving student understanding own identity, इनको आपको अलग से गाइड करना है, वर्क ऑन स्कूल लेवल पर काम करना है, सीनियर सेकेंडरी पर काम करना है, आपको सारा काम बेसिकली आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप कितना काम करोगे, क्या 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 आपका जॉब प्रोफाइल रहेगा। तो ज़्यादा लोड नहीं होता इस पोस्ट में, आपको सब कुछ इसमें मिलता है, ठीक है। और जो बच्चों की इंग्लिश अच्छी नहीं है, जो हिंदी मीडियम से है, तो वो अभी नॉर्थ रीजन में आएगी, यूपी, उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़ वगैरह में, वहाँ पर अप्लाई करना, उड़ीसा वगैरह में। तो चैनल पर बने रहना, लगातार वैकेंसी इसमें आपको देखने को मिलती रहेंगी, ठीक है। अब देखो अप्लाई करने का लिंक इसी पीडीएफ में, ये जब आप पीडीएफ है ना, इस पीडीएफ का आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे एप्लीकेशन फॉर्म में, देखो यहाँ पर, तो ये फॉर्म आपका खुल जाएगा, रीडायरेक्टिंग होकर नई विंडो खुल जाएगी। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, application form will be started on 20 मई, ठीक है। 20 मई से फॉर्म स्टार्ट होंगे। लास्ट डेट कितनी है, 31 मई लास्ट डेट है आपकी। और आपको 500 रुपये की फीस देनी पड़ेगी। बता दूं पहले कि काउंसलर में 500 रुपये की आपकी फीस लगती है। अब यहाँ पर देख लो क्या क्या चीज़ आपकी होंगी। A copy of field application form will be send to the candidate email, ठीक है। ठीक है भाई, ईमेल भी करना है। और देखो क्या सब कुछ यहाँ पर देखा तो बिल्कुल पढ़ लेना कैसे क्या चीज़ अप्लाई करनी है, ठीक है। 28 मिनिमम एज है, तो आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। पीडीएफ एक बार खुद से ही पढ़ लेना, सबको अच्छे से पढ़ लेना, सारे डॉक्यूमेंट वगैरह आपको भेजने पड़ेंगे, सबको लिखा हुआ है यहाँ पर। और 500 रुपये का आपका फॉर्म की फीस भी होगी। तो अभी अदर रीजन से पोस्ट आएंगे, बाकी जो अदर सब्जेक्ट के बच्चे हैं उनके लिए पोस्ट आएंगे। सभी चैनल पर बने रहना, बाकी चैनल को शेयर करो, दबाकर जल्दी से हिट करते हैं 1 लाख सब्सक्राइबर, तो अच्छी अपडेट आएंगी। बाकी चैनल को शेयर करो, वीडियो को लाइक करो, जल्द मिलते हैं अच्छी अपडेट है। तब तक thank you so much.